एक और नया दिन, एक और नई स्मार्ट वॉच तो यहाँ पे आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक ब्लूटूथ कॉलिंग वाली स्मार्ट वॉच जिसमें फीचर्स काफी सारे मिल जाएंगे आपको। और ये स्मार्ट वॉच सिर्फ और सिर्फ अठारह सौ रुपए की मिलेगी। इस स्मार्ट वॉच का नाम है Fire-Boltt Falcon और इस स्मार्ट वॉच में बहुत सारे ऐसे फीचर्स मिलेंगे जो आप लोगों को अंडर 2000 देखने को ज्यादा नहीं मिलते हैं। तो आज हम उन सब की टेस्टिंग करेंगे जैसा कि हम करते आए हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहना यार। अभी चलते हैं फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या क्या है बॉक्स में, कैसी दिखती है स्मार्ट वॉच। अनबॉक्स करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा यार, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लो और वीडियो पसंद आए एंड तक तो लाइक करके ही जाना। तो कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने को मिल जाएगा। ऊपर ही आपको वॉच की प्रिंटिंग, ब्रांडिंग और ब्रांड नेम देखने को मिलता है। बैक साइड में कुछ फीचर्स दिए गए हैं जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। बॉक्स कंटेंट की बात करूँ तो सबसे पहले मिल जाता है आपको एक मैनुअल कार्ड, एक मिलता है वारंटी कार्ड, कुछ सब्सक्रिप्शन भी दिए गए हैं जैसा कि फायरबोल्ट वाले हमेशा अपनी स्मार्ट वॉचेज और ईयरबड्स के साथ देते हैं। इसके अलावा एक पोगो पिन वाला चार्जिंग केबल प्रोवाइड किया है। एंड ये रही स्मार्ट वॉच यार जो कुछ इस तरीके की लगती है। बाकी डिटेल में हम आगे बात करते हैं। सेटअप एंड एप्लीकेशन में अगेन वही डीएफिट नाम की एप्लीकेशन आती है जिसके थ्रू आप लोग इस स्मार्ट वॉच को कनेक्ट कर सकते हो। बहुत ईजी सा प्रोसेस है, फिर भी अगर आप लोग डिटेल में देखना चाहते हो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने वहां पे बता रखा है कि किस तरीके से आप लोग कनेक्ट कर सकते हो डीएफिट से। बिल्ड एंड डिजाइन पे आते हैं तो यार इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को Fire Boltt Ninja Call Pro Plus की तरह ही बॉडी देखने को मिलेगी, मतलब कि पॉलीकार्बोनेट का फ्रेम देखने को मिलेगा। बैक साइड में भी प्लास्टिक का यूज किया गया है, एक बटन दिया गया है जिसके थ्रू आप लोग बैक जा सकते हो। ये रोटेटिंग क्राउन नहीं है। साथ ही साथ एक साइड माइक, दूसरी साइड स्पीकर देखने को मिल जाएगा। 22 mm का स्ट्रैप प्रोवाइड किया है और स्ट्रैप की क्वालिटी मुझे अच्छी नहीं लगी है टू बी वेरी ऑनेस्ट। ये स्ट्रैप्स बहुत जल्दी डस्ट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं यार। बिल्ड एंड डिजाइन आपको हूबहू यहाँ पे Fire Boltt Ninja Call Pro Plus वाला ही देखने को मिलेगा। अब चलते हैं फटाफट इसके फीचर्स एंड यूआई पे एक नजर डालते हैं। उससे पहले डिस्प्ले के बारे में मैं थोड़ा सा आप लोगों को बता दूं। यहाँ पे भी आप लोगों को 1.83 इंच की डिस्प्ले मिल जाएगी जिसकी क्वालिटी काफी सही लगी मुझे, क्योंकि यहाँ पे जो कलर एक्यूरेसी है, जो कंट्रास्ट है, बहुत ही तगड़ा देखने को मिलता है। यहाँ पे आउटडोर में भी आप जाओगे, इससे एक्टिविटी वगैरह करोगे तो विजिबिलिटी को लेकर कोई इशू फेस नहीं करने वाले हो। 500 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है यहाँ पे इस वजह से। बाकी कस्टम वॉच फेस का भी सपोर्ट मिल जाना है और इसकी क्वालिटी भी बेहतरीन है यार, मतलब तीन चार हजार रुपए वाली स्मार्ट वॉच की तरह यहाँ पे भी क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। एमोलेड जैसा एक्सपेक्ट मत करना, अगेन मैं यही कहूंगा। बाकी अभी चलते हैं इसकी वॉच यूआई पे डालते हैं एक नजर और देखते हैं इसके क्या क्या है फीचर्स। बात करते हैं फैल्कॉन की वॉच यूआई और फीचर्स के बारे में। तो जैसे ही आप नीचे से स्वाइप करोगे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा राइट से स्वाइप करते ही विजेट के शॉर्टकट्स मिलेंगे, जैसा कि फायरबोल्ट की ऑलमोस्ट हर स्मार्ट वॉच में आप लोगों को देखने को मिल जाता है। ऊपर से स्वाइप करते ही यहाँ पे सेटिंग के कुछ शॉर्टकट्स मिलेंगे, आप देख सकते हो। कॉलिंग, ब्राइटनेस, साथ ही साथ यहाँ पे मेन्यू के स्टाइल चेंज कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे लोग वाटर आउट कर सकते हो वॉच में से। टॉर्च, सेटिंग, सेटिंग के अंदर भी आपको अच्छे खासे ऑप्शंस दिए गए हैं इस स्मार्ट वॉच में। सबसे पहले तो डिस्प्ले, डिस्प्ले में ब्राइटनेस, Auto sleep, watch faces, main menu और क्विक व्यू मतलब कि रिस्ट वेकअप देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को वाइब्रेशन एंड रिंगटोन का ऑप्शन मिलता है। साथ ही यहाँ पे DND mode, phone on, low power mode, phone reset और सिस्टम। सिस्टम के अंदर आप लोगों को रीस्टार्ट, पावर ऑफ, रीसेट का ऑप्शन दिया गया है। ये थे सेटिंग के कुछ फीचर्स। बाकी मेन मेन्यू में आने के लिए आप लोगों को लेफ्ट से स्वाइप करना है और आप मेन मेन्यू में आ जाओगे। यहाँ पे आप लोगों को activity, phone call, heart rate, sleep monitoring, S P O two, exercise. Exercise की बात करूँ तो यहाँ पे भी 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड दिए गए हैं इस स्मार्ट वॉच में, जैसा कि आजकल हर Fire-Boltt की स्मार्ट वॉचेज में आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक्सरसाइज रिकॉर्ड भी मिल जाता है जो कि अंडर 2000 बहुत कम स्मार्ट वॉचेज में देखने को मिलेगा आपको। साथ ही साथ यहाँ पे मिल जाता है आपको वेदर फोरकास्ट, मैसेजेस यानी कि वही notification, A I voice assistant, shutter यानी कि camera control, music player, alarm. Alarm के लिए आप लोगों को एप्लीकेशन का यूज़ करना पड़ेगा, वॉच से आप लोग अलार्म नहीं लगा सकते। बाकी timer, stop watch, flash light, find my phone का ऑप्शन दिया गया है जो कि बहुत सही चीज़ है, इस प्राइस रेंज में अक्सर देखने को नहीं मिलता आपको। इसके अलावा यहाँ पे तीन गेम दिए गए हैं तो आप टाइम पास के लिए खेलना चाहो तो खेल सकते हो। साथ ही साथ मिलता है कैलकुलेटर जैसा यूज़फुल फीचर्स, जिसको बहुत लोग चाहते हैं कि यार उनकी स्मार्ट वॉचेज़ में कैलकुलेटर हो, तो यहाँ पे काफ़ी बढ़िया ऑप्शन मिल जाता है उन लोगों के लिए इस स्मार्ट वॉच में। इसके अलावा अगेन वही सेटिंग, तो ये थे इसके कुछ फीचर्स। बाकी डिस्प्ले पे टच एंड होल्ड करके रखने से आप लोग वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो और यहाँ पे पाँच छः इनबिल्ट वॉच फेसेस मिल जाते हैं आपको, बाकी के आप डी ए फिट एप्लीकेशन से लगा सकते हो। इसकी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो सही है, कोई लैग जैसा बहुत तगड़ा इशू देखने को आपको नहीं मिलेगा, सही वर्क कर रही है इसकी यूआई। सेवन डेज का बैटरी बैकअप ये स्मार्ट वॉच प्रोवाइड करेगी आपको, बट अगर कॉलिंग यूज करते हो तो दो से तीन दिन का ही बैटरी बैकअप देगी। वाटर रेजिस्टेंट में अगेन सेम काम किया, I P sixty seven eight होता तो बेहतरीन रहता यार। कब से अपनी वीडियो के थ्रू बोल बोल के थक चुका हूँ कि यार I P sixty eight लेकर आओ। एक्यूरेसी पे आते हैं तो इस स्मार्ट वॉच को पहनकर मैंने इसका हार्ट रेट टेस्ट किया, साथ ही साथ कंपेयर किया अपने ऑक्सीमीटर से। ये स्मार्ट वॉच ठीक रिजल्ट प्रोवाइड कर देती है अपने प्राइस के अकॉर्डिंग। अभी भी आप देख सकते हो एक से दो रीडिंग का ही फर्क देखने को मिलेगा। बाकी एस पी ओ टू में भी यहाँ पे सही वर्क कर रही है ये स्मार्ट वॉच। 98% आपको वॉच में दिख रही होगी रीडिंग और 98 ऑक्सीमीटर में। जनरली मैं आप लोगों को हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि कभी भी स्मार्ट वॉचेस के भरोसे मत बैठा करो, खासकर जो बजट की स्मार्ट वॉचेस होती है, इतना ज़्यादा एक्यूरेट इनका हार्ट रेट या एस पी ओ टू नहीं होता है, तो कभी आप सीरियस सिचुएशन में भी सही यूज़ करने लग जाओ तो एक तरीके से कह सकते हो कि रिलायबल नहीं होती है इतनी ज़्यादा स्मार्ट वॉचेस, तो एज अ हेल्थ इक्विपमेंट आप इसको यूज़ नहीं कर सकते हो। बाकी यहाँ पे सरफेस पे मैंने टेस्ट किया, सबसे पहले टेबल पे मैंने इसका हार्ट रेट चेक किया, वहाँ पे इस स्मार्ट वॉच ने मुझे रीडिंग प्रोवाइड कर दी। हवा में जब मैंने टेस्ट किया तो वहाँ पे कोई भी रीडिंग देखने को नहीं मिली, पहले पॉपअप बनाया गया please wear the watch properly करके। चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट करते हैं और देखते हैं कॉलिंग क्वालिटी कैसी है। हेलो, हाँ भाई क्या हाल है?
हेलो क्या हाल है
बस बढ़िया,
बढ़िया है भाई तू सुना क्या हाल है?
बस भाई बढ़िया है अपना तो। और ये बता, हाँ हाँ ये बता आवाज़ सही आ रही है क्या?
सब बढ़िया चल रहा है। आवाज तो बढ़िया आ रही है भाई सही आ रही है आवाज।
ऐसे दूर दूर से तो नहीं आ रही कहीं?
नहीं जैसे फ़ोन पे आती है ऐसी आ रही है आवाज़।
अच्छा स्मार्ट वॉच से कॉल कर रहा था यार। तो मतलब सही है कॉलिंग के लिए ले सकते
अच्छा। हाँ नहीं नहीं आवाज़ तो सही आ रही है।
मुझे भी बढ़िया आ रही है तेरी आवाज़ वैसे। होप करता हूँ आप लोगों को कॉलिंग क्वालिटी का एक अंदाज़ा मिल गया होगा। बाकी मुझे ठीक ही लगी है इसकी कॉलिंग क्वालिटी, जितनी भी बजट वाली स्मार्ट वॉचेज आती है Fire-Boltt की वैसी है यहाँ पे भी। कंक्लूजन पे आते हैं और बात करते हैं कि आप लोगों को Fire-Boltt Falcon smart watch लेनी चाहिए या इस प्राइस रेंज में किसी और स्मार्ट वॉच के साथ जाना चाहिए। तो देखो यार मेरे हिसाब से ठीक है, अगर आप लोग Fire-Boltt Ninja Call Pro Plus already ले चुके हो तो इसके साथ जाने का कोई इतना ज़्यादा फ़ायदा है नहीं। लेकिन अगर आप लोग कोई बजट वाली स्मार्ट वॉच ढूंढ रहे हो जिसमें आप लोगों को कैलकुलेटर चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पे गेम्स चाहिए और सारे हेल्थ ट्रैकर्स चाहिए, तो डेफिनेटली इसके साथ जा सकते हो। बट फैशनेबल स्मार्ट वॉच मैं इसको ज़्यादा कहूँगा रादर देन एक एक्यूरेट स्मार्ट वॉच। ये देख लेना Fire-Boltt की वेबसाइट पे अवेलेबल है, इंटरेस्टेड हो तो जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। तो बस यार यही थी आज की वीडियो, होप करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करके जाना यार। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।